Hello Everyone Aaj ke is Video Me hm baat karne wale h Abiways Tablet ke bare me, जो कि इस दवा का इस्तेमाल सांसों से जुड़ी हुई समस्या और लंग्स से जुड़ी हुई समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा बहुत ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Abiways Tablet के बारे में, इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, वह कॉम्बिनेशन का क्या इस्तेमाल है, कौन कौन सी बीमारियों में इसे इस्तेमाल किया जाता है, क्या डोज होता है, क्या साइड इफेक्ट है, किसे नहीं लेना है, यह सभी जानकारी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Abiways Tablet, जो कि आपको यह पंद्रह टैबलेट और दस टैबलेट की पैकिंग में मिल जाती है। मैनकाइंड कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है। पंद्रह टैबलेट की आपकी पैकिंग दो सौ रुपये की प्राइस में अवेलेबल हो जाती है और दस टैबलेट की पैकिंग आपको डेढ़ सौ रुपये में मिल जाता है। हमने यह बहुत ही बेसिक डिटेल के बारे में जाना Abiways Tablet के बारे में। अब बात करते हैं Abiways Tablet में क्या क्या कॉम्बिनेशन है। तो Abiways Tablet में आपको दो तरह के इंपॉर्टेंट कॉम्बिनेशन अवेलेबल हो जाते हैं। पहला कॉम्बिनेशन है Acebrophyline, जो कि हर एक टैबलेट में आपको सौ एम जी अवेलेबल हो जाता है, और जो दूसरा कॉम्बिनेशन है Acetylcysteine, जो कि हर एक टैबलेट में आपको छः सौ एम जी अवेलेबल हो जाता है। अब इन दोनों ही कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, तो Acetylcysteine जो कि एक तरीके का म्यूकोलाइटिक एजेंट है, जो कि इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा जो भी श्वसन नली में या एयरवेज पाइप में म्यूकस जो जम जाता है, जिसके कारण से सांस लेने में दिक्कत होती है, तो यह उन म्यूकस को, उन कफ को पतला करने में मदद करता है, जो कि आसानी से बाहर निकल जाए और जो भी सांस लेने में जो दिक्कत हो रही है उसमें राहत मिले। तो उन सभी कंडीशनों में एसिटिल, एसिटाइल सिस्टीन काफ़ी फायदेमंद होता है। अगला कॉम्बिनेशन है Acebrophyline, जो कि एक तरीके का एंटी अस्थमेटिक और ब्रोंकोडाइलेटर के क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है, जो कि इसका इस्तेमाल एक्यूट से लेकर के क्रोनिक ब्रोंकाइटिस की समस्या होती है तो उन सभी कंडीशनों में इसे इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है, जो कि गलत पर्यावरण में रहने के कारण आसपास का पर्यावरण सही नहीं रहता है, रसायन से जुड़ा हुआ समय में बहुत ज़्यादा लंबे समय तक रहना, जो कि केमिकल से जुड़ा हो किसी प्रकार का कोई काम कर रहे हैं या धूल मिट्टी में या सीमेंट में किसी प्रकार के लंबे समय तक काम करने के कारण सांस लेने में दिक्कत होता है, ब्रोंकाइटिस की समस्या हो जाती है, तो उन सभी कंडीशनों में इसे दिया जाता है। या जो लंबे समय तक व्यक्ति शराब पीते हैं या सिगरेट का इस्तेमाल करते हैं तो उन सभी कंडीशनों में भी इसे ब्रोंकाइटिस की समस्या हो जाती है, तो उन सभी पर्पज़ों में भी दिया जाता है। इसके अलावा ब्रोंकाइल अस्थमा की समस्या हो जाती है, जो कि लंग्स से जुड़ा हुआ समस्या होता है, जिसमें मांसपेशियों में बहुत ज़्यादा जकड़न महसूस होती है, सूजन आ जाता है, तो उन सभी कंडीशनों में यह मांसपेशियों को रिलैक्स करने में मदद करता है। इसके अलावा जो बहुत ज़्यादा कफ जम जाती है या बहुत ज़्यादा जकड़न जैसा महसूस होता है, सांस लेने में दिक्कत होती है, तो उन सभी कंडीशनों में भी इसे दिया जाता है। यह राहत देने में काफ़ी कारगर होता है। तो इन सभी कंडीशनों में Acebrophyline और Acetylcysteine का इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ ही साथ इसे निमोनिया के पर्पज़ में भी दिया जाता है, जो कि लंग्स से जुड़ा हुआ कोई प्रकार का रोग होता है, तो उन सभी कंडीशनों में भी यह काफ़ी फायदेमंद होता है। बात करें इस दवा का क्या डोज है, तो डोज डिपेंड करता है कि आपकी एज क्या है, हेल्थ की कंडीशन क्या है और आप इसे किस पर्पज़ में ले रहे हैं, उस हिसाब से इसका डोज का कंफर्मेशन होता है। यह दवा का डोज और इस दवा का इस्तेमाल डॉक्टर की देख देख में करें, किसी के बताए जाने पर आप इसे इस्तेमाल ना करें। इसके साथ ही साथ यह दवा अकेले दी जाने वाली दवा नहीं है, इसके साथ और भी दवाइयों को कंबाइंड करके चलाया जाता है, जिससे जो भी आपकी समस्या है वह बहुत जल्दी सॉल्व हो जाए। आप इस दवा का इस्तेमाल खाना खाने के बाद इस्तेमाल करें, दिन में दो से एक बार भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि पेशेंट की क्या कंडीशन है, उस हिसाब से डोज ऊपर नीचे होता है। बात करें क्या नुकसान हो सकता है, अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, त्वचा में लालीपन, बहुत ज़्यादा नींद आना, भूख न लगना, पेट में दर्द होना, इस तरीके के नुकसान देखने को मिल सकता है। किसे नहीं लेना है, अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं, ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, या आपको किसी प्रकार का कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन का कोर्स चल रहा है, तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें और कर रहे हैं तो डॉक्टर की रेख देख में करें। तो यही था Abiways Tablet के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।